Good evening students and नमस्कार। सो लॉ का पेपर आप लोगों का हो चुका है और अब आप लोगों को जैसा ही पेपर हुआ हो बेटा, अच्छा बुरा, प्लीज उसे अपने पास में साइड में रख दीजिए और हम अपने पास जो है मुद्दे की बात करते हैं, दैट इज जो हमारा अगला पेपर आ रहा है कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग का, और हमें लास्ट के जो हमारे पास अब ये डेढ़ दिन बचा है इसको अपने पास में कैसे यूटिलाइज करना है, मैं इसको लेके बात करने वाला हूँ। मैं सबसे पहले आप लोगों को कहूंगा कि आज के आप आने के बाद में क्या करिए, अपने पास एक डेढ़ घंटे का अपना रेस्ट कीजिए और उसके बाद में आज कोशिश करिए कि दो से तीन आप इंपॉर्टेंट चैप्टर्स को अपने पास कर सकते हैं ताकि कल के दिन में आपके पास स्ट्रेस जो है वो कम रहे। तो आप अपने पास जो टॉपिक्स टारगेट कर सकते हैं that is your service costing, operating costing, एक आपके पास इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिससे इंस्टीट्यूट हमेशा क्वेश्चन पूछता है, एक वो आप टॉपिक आज कर सकते हैं। साथ के साथ में आप आज अपने पास में एक टॉपिक कर सकते हैं that is your standard costing, जो कि अगेन आपके पास एक इंपॉर्टेंट टॉपिक में से आता है, और एक साथ के साथ आप कर सकते हैं कॉस्ट शीट, जो कि आसान सा और एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एटलीस्ट इससे आपकी बीस से पच्चीस नंबर तक की कवरेज हो जाएगी और कल का दिन आपके पास में ज्यादा टेंशनफुल नहीं रहेगा। अगर बाय चांस थोड़ा सा किसी चैप्टर का स्पिल ओवर रह जाता है तो अगले दिन आप अपने पास सबसे पहले उठ के उसे कंप्लीट कर लीजिए। देन आप नेक्स्ट डे में अपने पास में अगेन आई विल सजेस्ट कि आप तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो और बाकी उन्हें कर सकते हैं। लाइक आप अपने पास में एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग जो एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है, छोटा चैप्टर है, आसान चैप्टर है वो, आ, फिर आपके पास में एक आपके पास चैप्टर आता है बेटा प्रोसेस कॉस्टिंग का, एक वो अपने पास में जरूर कर लीजिए, और फिर ओवरहेड कॉस्टिंग। एटलीस्ट इन छह चैप्टर से आपके पास जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है वो आपके कंप्लीट हो जाएंगे और आपकी कवरेज अच्छी खासी हो जाएगी। एंड देन जो बचा हुआ टाइम है उसमें रिमेनिंग चैप्टर्स को अपने पास कर लीजिए आ, कल के दिन में। एंड अगर कुछ रह जाता है प्रैक्टिकल पार्ट तो वो नेक्स्ट डे मॉर्निंग में चला जाएगा। बट मैं सजेस्ट करूंगा कि अगर आप अपना प्रैक्टिकल पोर्शन कल डे एंड तक अपना कंप्लीट कर लेंगे तो that will be really good, so that on the आपके पास पेपर डे मॉर्निंग आप अपने पास सिर्फ फोकस करें मेनली जो थ्योरी टॉपिक है, बिकॉज मेरी एक इंपॉर्टेंट टिप इसमें यही रहने वाली है इस एग्जाम में कि बेटा थ्योरी को बिल्कुल इग्नोर नहीं करना है। थ्योरी से आपके पास एक क्वेश्चन आपके पास आता ही आता है, जैसे कि जो ट्वेंटी मार्क्स का आपके पास रहता है तो एक जरूर रहता है जिसे आप अपने पास में जरूर करके आ सकते हैं अगर आपको कोई प्रैक्टिकल चैप्टर नहीं आता है। सो थ्योरी को आपके पास इग्नोर ना करें, अपने पास अच्छे से करके जाओ और उसे अपने पास रिजर्व रखिए। आपके पास एग्जाम डे की मॉर्निंग पे आप उसे अपने पास में देख के जाएंगे, अच्छे से करके जाएंगे। और इसमें कोई बहुत ज्यादा अलग से क्वेश्चंस की वैरायटी नहीं होती। आपके पास जो क्वेश्चंस है वो इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल से आते हैं, आपने जिस भी टीचर के नोट से करे होंगे उनमें सारे क्वेश्चंस आपके पास कवर किए होंगे, इसका ज्यादा बड़ा कोई क्वेश्चन बैंक नहीं है। So don't ignore the theory. So अच्छे से आप लोग सही बच्चे बेटा तैयारी करिए। आ, मेरी बेस्ट विशेज आप सही बच्चों के साथ है स्टूडेंट्स, एंड अच्छे से दमदार तरीके से तैयारी करके आनी है। All the best.